तो क्या आप जानते हैं कि हमारी country में two willers वालों से toll booth पर पैसा क्यों निलिया जाता हूँ तो चलिए मैं बजाता हूँ आप सब लोगे जानते हैं toll का पैसा इसलिए लिया जाता है government पहले highway बनाती है और उसका पैसा 15-20 साल में toll के through public से recover करती है तो फिर two willers वालों से पैसा क्यों निलिया जाता वो भी तो इसी highway पर bike के scooter से जाते हैं तो इसके बीचे तीन कारण है पहला अगर हम bike को compare करें बड़े vehicle से तो ये road को कम से कम नुकसान पहुंचाता है दूसरा government का ऐसा मानना है कि अगर कोई bike शिला रहा है तो वो middle class से ब्लॉंग करता है और हर trip के लिए 30 से 50 रुबे देना उसके लिए एक बहुत बड़ा burden होगा और तीसरा, national highway पर generally toll booth 50 से 100 km के बीच बनते हैं और middle class वाले लोग बहुत कम ही 50 से 100 km जाते हैं वो generally अपने city के आसपास गूंते हैं और highway को कम यूज़ करते हैं तो इनी कारण की वज़ास से उनसे toll का पैसा नहीं लिया जाता हूं और भी इसे missing videos के लिए subscribe जरू कर लेना